जी जनाब, सॉफ्ट मैक्स फंक्शन जो है इसको पढ़ा के हम ब्रेक लेंगे क्योंकि मैं फ्लो नहीं तोड़ना चाहता। So just give me few minutes. और ये एक ऐसा फंक्शन है जो बेबहा यूज होता है for something called multi class classification. ठीक है, so let's see softmax activation function. Lux लगाएं, नर्मो मुलायम जिल्द पाएं। सॉफ्टमैक्स नाम है एतमाद का। अब ये कैसे काम करता है मैं आपको बताता हूं। आपने एक आम साबुन खरीदा, उससे जिल्द भी खुरदरी होगी और आगे आपने कोई उसके फायदे नहीं सोचे। सॉफ्टमैक्स क्या करता है, अक्सर औकात आपने लक्स की ऐड देखी होगी, इसमें खीरा भी है, इसमें फलां चीज भी है, इसमें एलोवेरा भी है, ये भी है, वो भी है, मतलब काफी क्लासेस बता के वो आगे लेके चलते हैं। तो आप इसको वही सॉफ्टमैक्स को लक्स के साथ अगर तशबीह दे के याद रखेंगे, मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन आपको याद हो सकती है। हो सकता है थोड़ा सा आपके लिए एग्जैजरेट हो गया हो, but it's fine. Here we will see कि ये कैसे काम करता है। The softmax activation function is the generalized form of the sigmoid function for multiple dimension. मैं पास क्यों ले रहा हूं? वजह आप सिग्मॉइड को सोच रहे हैं कि वो क्या था, अगर नहीं सोच रहे तो तुसी नींद पूरी कर रहे हो। और सुनाए, लोरी अच्छी हो रही है आज बाकी लोगों को। चलें, let's see generalized form of sigmoid function. Sigmoid function क्या करता है, आपको क्लासेस देता है ना, जीरो या वन, ठीक है। आप उसी को मल्टीपल डायमेंशन में अगर ले जाएं तो वो सॉफ्टमैक्स है, यानी कि जीरो फिर वन फिर टू फिर three, so on and so forth, ठीक है। अब इसको जब हम लगाएंगे तो हमें और भी अच्छे तरीके से ये नजर आएगा। कैसे? We will see that. It is mathematical function that converts the vector of numbers into the vector of probabilities. ये क्या करता है, ये प्रोबेबिलिटीज कैलकुलेट करके ना एक न्यूरॉन में नहीं डालता, मल्टीपल न्यूरॉन्स में प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करके डालता है। सिग्मॉइड के लिए हम एक ही यूज कर रहे थे, आपको याद हो कल वाली एग्जांपल शायद, ठीक है। यहां पे हम मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन कर रहे हैं तो नौ क्लासेस है, तो कितने न्यूरॉन्स हुए? नौ, ठीक है। हर न्यूरॉन की आउटपुट में प्रोबेबिलिटी की वैल्यू इसने देनी है। जिस न्यूरॉन की प्रोबेबिलिटी की वैल्यू सबसे ज्यादा हुई, that would be our final answer in classification. Simple, ठीक है। इसकी एग्जांपल मैं अभी आपको दिखाता हूं। The softmax activation function is the commonly used an activation function in the case of multi-class classification problem in machine learning, deep learning, artificialintelligence, जो मर्जी नाम ले लो। The output of the softmax is interpreted as a probability of getting each class. मतलब ये हम सबको क्या पसंद है, मैं चार ऑप्शन देता हूं, बिरयानी, कीमे वाला नान, आलू की भुजिया, साग वाला पराठा।
तो अगर हम ये सारा डेटा कैलकुलेट करके किसी एक अननोन बंदे से पूछें उसे क्या पसंद है, तो इन सारी चीजों की वैल्यूज आनी है फ्रॉम वन। जिसकी वैल्यू एक में सबसे ज्यादा हाई हुई उस बंदे को वो पसंद हो, ठीक है। So this is a kind of probabilities of all the things जो मल्टी क्लासेस हैं, और उसमें जिसकी ज्यादा प्रोबेबिलिटी है वो हम कहते हैं कि ये है जी चीज। वो कैसे, अभी देखते हैं। The output of the softmax is interpreted as probability of getting each class. Now, the output of sigmoid function was in the range of 0 to 1, which can be thought of as a probability as well, but in from 0 to 1. ये है जी softmax का function exp of z and then summation of exp of z. अब मुझे बताएं exp क्या है यहाँ पे? मैथमेटिक्स में exp किसको बोलते हैं? एक्सपोनेंट को बोलते हैं। ओके, अच्छा ये कैलकुलेशन आपने खुद नहीं करनी, अल्लाह जिंदगी दे python की, उसने खुद ही करके दे देनी है। समझ रहे हैं बात को? टेंसर फ्लो की अल्लाह बड़ी बड़ी उम्र करे, और भी ऐसी चीजें आए हमारे यूज करने के लिए, हमें एप्लीकेशन की तरफ लेके। Okay, the softmax activation function ये क्या करता है? द वही चीज जो मैंने आपको बताई है, बट इस फंक्शन की भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं। किसकी? जो सिग्मॉइड की। Then let's suppose we have five outputs of variable, uh, values 0.8, 0.9, 0.7, 0.8 and 0.6 respectively. How can we move forward with it? ठीक है, इसको और आसान करने के लिए हम यहाँ पे अगर हमारे पास एक की पॉइंट एट प्रोबेबिलिटी है, एक की पॉइंट नाइन है, एक की पॉइंट सेवन है, एक की पॉइंट एट है एंड पॉइंट सिक्स है, अगर हमारे पास प्रोबेबिलिटीज कुछ इस तरीके से आ रही हैं सभी वैल्यूज की, तो हम इसका आगे आंसर नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि इन सभी का सम वन के इक्वल नहीं है। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम थी सिग्मॉइड की। सॉफ्टमैक्स में क्या हो रहा है, ये इसको वन के इक्वल कर देता है। लेट्स सी नाउ, अगर मैं ये यहाँ पे समझ आ गई ना सिग्मॉइड क्यों नहीं यूज कर पा रहे हम यहाँ पे। अब मैं आपको एक और बात बताता हूँ। Softmax function basically combination of multiple sigmoids है। सिग्मॉइड के थ्रू अगर आप प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करें और सभी को कैलकुलेट करने के बाद वन के इक्वल कर लें, दैट इज एक्चुअली सॉफ्टमैक्स। ठीक है, अब इसी चीज को देखते हैं। ये रिलेटिव प्रोबेबिलिटीज को कैलकुलेट करता है। ठीक है, और रिलेटिव प्रोबेबिलिटीज क्या होती हैं कि एक की अगर पॉइंट थ्री है, दूसरे की पॉइंट सेवन है, तो टोटल इनकी वन होनी चाहिए। ठीक है, दो क्लासेस की। ये है जी इसकी एग्जाम्पल बड़ी अच्छी।
Let's learn about the working of softmax function with an example. कौन सी example? Let's consider a neural network that classifies a given image. हमने एक इमेज दी, ठीक है, whether it is of cat, dog, tiger or none. Let x is the feature vector. X हमारा फीचर वेक्टर है स्टार्ट से, यानी कि इनपुट वेक्टर। और इस तरीके से सॉफ्टमैक्स फंक्शन ने z के ऊपर काम करके हमें प्रोबेबिलिटी दी है एट द एंड, ठीक है। और हमारे पास जो प्रोबेबिलिटी आई है ये चार प्रोबेबिलिटीज हैं। आप मुझे बता सकते हैं कि ये जो डेटा है क्या शो कर रहा है और हमारा आंसर क्या है इसमें। मैंने एक इमेज दी है और मैं उसको डिटेक्ट करना चाह रहा हूं कि ये कौन सी इमेज है। आप बता सकते हैं इसमें वो कौन सी इमेज होगी। ये neural network मैंने क्लासिफिकेशन का बनाया, मैंने एक इमेज दी, वो कौन सी होगी। अगर आपकी चैट की तरफ से देख के मैं थोड़ा सा कंट्रोल नहीं हो पाया हंसी पे। डॉग है, एक बंदे ने सीधा लिखा था कुत्ता, कोई गलत बात नहीं है, लेकिन ऐसा टेक्स्ट पढ़ के ना अजीब सा फील होता है हर किसी को। So this is of dog's picture. कितना मासूम सा लगता है ना डॉग कहना। क्यों? क्योंकि इसकी प्रोबेबिलिटी सबसे हाईएस्ट है फ्रॉम वन। मैं इसको एक और मिसाल देता हूं। ये टोटल सौ परसेंटेज के अगर इक्वल रख लें, सिक्सटी टू परसेंट चांसेस हैं कि ये एक डॉग है, इसके अठारह फीसद, इसके ग्यारह फीसद, इसके छह फीसद। So that's how you classify a thing into one classification. कोई मुश्किल बात तो नहीं है ना यहाँ पे मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन कैसे चलती है। neural network पल्ले पड़ रहा है, क्या होता है, और अगर अभी भी नहीं पढ़ रहा एक्टिवेशन की अभी भी नहीं समझ आ रही, यकीन मानो we can't do anything further. Function के फायदे मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन के लिए यूज होता है, आउटपुट को नॉर्मलाइज करता है जीरो एंड वन के दरमियान सभी को, ठीक है, डिवाइडेड बाय देयर सम, तभी तो वो हमारे पास आती है ना total value. For neural network that need to categorize inputs into numerous categories, softmax is often employed exclusively for the output layer. Keep in mind, exclusively for the output layer softmax use होता है, ठीक है, exclusively for the output layer. These are the assignments. What are the differences between softmax and sigmoid functions? Function इन दोनों में, and how do we know which activation function should we use in hidden or an in an output layer? ये असाइनमेंट आपने बाद में नहीं हल करनी, पांच मिनट की ब्रेक है और उसके बाद आपके पास सात मिनट और हैं और उसी के दौरान आपने इस असाइनमेंट को रिजॉल्व करना है।
यहाँ से हमारा ब्रेक टाइम स्टार्ट होता है। एंड I am hopeful के आप लोगों को कुछ समझ भी आ रही हो। और अगर आप आज के लेक्चर को इम्पोर्टेंटली देख लेते हैं ना, तो आपको neural network की समझ भी आ जाएगी और आपको ये भी समझ आ जाएगी कि हमने कौन सा फंक्शन कब कैसे कहाँ पे यूज करना है, और इसी चीज से आधा neural network कंस्ट्रक्ट हो जाता है, बाकी coding है।